हेलो एव्रिवान वेल्कम बैक टियरोन चैनल आज हम करने जा रहे हैं आपकी असिस्मेंट वोक्षीट नमबर नाइन सब्जिक्ट मैंट्स क्लास नाइन हमारी देट 16 निवेंबर के लिए तो चलिए शिरू करते हैं आज की वोक्षीट में आपको 10 कुश्चिन्स दिये वुए उसको मैं मिलग सकते हैं बिल्कुल और यह इसका reason है तो मतलब assertion भी ठीक है, reason भी ठीक है है और यह इसकी सही explanation भी है तो कौन सा option सही होगा both assertion and reason are true and reason is the correct explanation of assertion so a option will be correct ठीक है first का क्या answer हो जाएगा a next है question number 2 second question है the points minus 3 1 minute the points minus 3 5,5 and 5, minus 3 are in different positions in coordinate plane coordinate plane पे minus 3 और 5 यह अलग जगे पे होते हैं और 5 और minus 3 यह अलग जगे पे होते हैं so यह ठीक है हाँ बिल्कुल different positions होगी इनकी coordinate plane पे अंदर फिर a reason x is not equal to y अगर x y के equal नहीं है तो यह दोनों equal नहीं होते हैं अलग अलग points ही आते हैं यह भी बिल्कुल ठीक है है ना तो यह reason भी क्या है इसका सही reason भी है और दोनों correct भी है तो कौन सा option सही हो जाएगा फिर से a option correct हो जाएगा ठीक है next रिफर्ड assertion there are infinite number of lines which passes through 2 and 4 बहुत सारी infinite lines है जो 2 and 14 से गुजरती है infinite number of lines है इस points सो गुजरेंगी नहीं तो इस points से तो यह बाहर तो जाएगी ना है ना उसके बाद reason है तो first तो गलत है यह सही है ठीक है देखो infinite मतलब इस points से जैसे यहाँ पर क्या हो जाएगा यह अपका एक point है एक point से कहीं पर भी point हो infinite जाएगी वो ठीक है ना तो यह first option यहाँ पर correct होगा उसके बाद इसने बोला है linear equation in two variables is infinite in many solutions जो linear equation होती है two variables में उसके बहुत सारे solutions होते है हाँ बिलकुल होते हैं लेकिन यह इसकी सही explanation नहीं है तो बोथ A and R 2 but reason is the not correct explanation of assertion so कौन सा option सही रहेगा B option लिजो को correct होगा 9th class I hope so आप लोगों की preparation बहुत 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 अच्छे चल रही होगी अगर बच्चा आप लोगों को unacademy का फ्रीमे subscription चाहिए plus subscription तो आपको एक चोटा सा काम करना है और वो चोटा सा काम क्या है आप लोगों को unacademy पे 10 doubt पूछने है अपनी book उढ़ाओ NCRT की उसका photo कीचो, photo को crop करो unacademy पे post कोर दो तो आपका एक doubt काउंट हो जाएगा 10 मिनिट में 10 doubt पूछे जाएगे और आपके पास 15 दिन के लिए unacademy का subscription प्रिपरेशन भी हो जाएगी आप unlimited educators का access पास सकते हैं live test PDF बगएरा download कर सकते हैं तो बहुत ही बहतरीन मोका है आपके लिए अगर आप इसको use करना चाहें तो तो देखो बचे आपको doubt किस तरीके से पूछने है यह मैं आपको बता रहती हूँ आपको 10 doubt पूछने है 15 से 21 नवंबर के बीच में अगर आप 10 doubt पूछते हैं तो आपको 15 दिन का plus का subscription बिल्कुल फ्री मिलेगा plus subscription में आप इंडिया के जो best educator उनके दवारा पढ़ सकते हैं notes डाउनलोड कर सकते हैं PDF जिस पीडियो से पढ़ाते हैं तो डाउनलोड कर सकते हैं तो 10 doubt पूछने हैं बच्चे आपको और आपको इसके लिए code की जरुत पुड़ेगी unlock करने के लिए तो आपको code लगाना है पूर्णिमा 10 आपकी class का जो link है ठीक है कि पहले जो भी आपका doubt है ठीक है या तो आपने उसका screenshot ले रखा है या फिर आपकी direct आप बुक में से पूछना चाहते हो जैसे आप जब में live होती है तब पूछते हो तो आपको गया करना है उसको crop कर देना है ठीक है उसको crop ऐसे photo खीच की crop करना है crop करके post कर देना है यहाँ पे पूछेगा chemistry physics किसमें से doubt है तो आप click कर देना ठीक है click करने के बाद 2 minute के अंदर 2 minute नहीं 2 second के अंदर आपके पास solution आ जाएगा ठीक है आपको solution मिल जाएगा अगर आपको solution देखना है बाकि अगर आप 10 doubt पूछते हैं तो आपको 15 दिन का plus का subscription तो मिल ही जाएगा अब 15 दिन के plus के subscription से आपसे फाइदा क्या होगा पहली चीज़ आपको पता लग जाएगा कि यार plus में किस तरीके से पढ़ाया जाता है आपको further term 2 के लिए ये subscription लेना है कि नहीं लेना है और दूसरा फाइदा कि 15 दिन में आपके term 1 भी हो रहे है term 1 का सा 15 दिन में आपका cover हो जाएगा तो बहुत अच्छा मोका है 24 गंटे में आप सर्फ इसलिए नहीं कि आपको subscription लेना है इसलिए भी कि अगर आपको कोई doubt पूछना है तो भी आप ये बिल्कुल free है अभी open हुआ है बिल्कुल free में आप 24 गंटे के लिए डाउट पूछ सकते है अतलब यानि कि 24 गंटे में किसी भी टाइम पूछ सकते हो और जो आप लोग बहुत बार पूछते हैं मैं हिंदी या इंग्लिश दोनों में इंग्लिश में भी और हिंदी में भी ठीक है receive exact match for question by expert और जो आपका question है उसका exact match आएगा ऐसा नहीं कि similar सा आएगा obtain instant and accurate solution तो इसका link में ने description में दिया हुआ है और code आपको पता है पूर्णिमा 10 डालना है ठीक है अनलोक करने के लिए code जब आप फ्री में पूछेंगे तो code जरूर मागा जाएगा तो code आपको पूर्णिमा 10 डालना है link description में है तो इस मौके का फाइदा जरूर जरूर ठाओ ताकि जब मैं आपके special class लूँ तो आप में से बहुत सारे बच्चे सब्सक्राइब हो ठीक है second का क्या था second का था हमारा e ठीक है next fourth question assertion है जो graph है इस linear equation का वो इस point से pass करता है ठीक है तो वो pass करता है कैसे पता लगएगा इसके अंदर x की value 3 रखो y की value 1 रखो अगर right hand side left hand side की equal आया तो मतलब pass करता है तो जैसे मैं लिखा यहाँ पर x minus 2y is equals to 1 so x की जगे 3 लिखो 2 y की जगे 1 लिखो is equals to 1 3 में से 2 minus गए 1 बचेगा तो 1 is equal to 1 नहीं आया है तो left hand side right hand side की equal आया है तो first तो ठीक है जो graph है इसका यह इस point से जाता है correct होगा second है every point lying on sorry every point lying on graph is not a solution of x minus 2y is equal to 1 हर एक जो point है जो graph पर है वो solution नहीं है इसका x minus 2y is equals to 1 correct point हर एक point को थोड़ी solution होगा हमें क्या करना है जो not a solution है हर एक जो point है जो graph पर मतलब जो points आपके आई है इसके according ठीक है जो हमने graph पे कौन से plot points से plot करते है जो इसके solutions है वही plot करते है ना तो यहां पर note लगा है इसके वज़े से क्या हो जाएगा यह reason गलत हो जाएगा है ना तो assertion ठीक है और reason गलत है तो कौन सा option सही होगा तो assertion reason के लिए जो हमारा c option है वो correct होगा ठीक है ट्राइंगल के दो obtuse angles हो सकते हैं बताओ नहीं हो सकते हैं उसके बाद सम अगर पहला ही गलत है तो d option है सिर्फ क्योंकि d option है जिसमें यह लिखा है कि a is false and r is true some of three angles in the triangle is always 180 ट्राइंगल के अंदर तीन गलत है reason सही है कौन सा option है d option होगा ठीक है हो गया first का answer क्या है a second का answer क्या है a third का answer क्या है b fourth का c और fifth का d पहले 5 questions हो गई अब move करते हैं हम अपनी next 5 questions पे six question है some of the pair of angles like 120 60 is supplementary क्यों सम होता है pair of angles का वह supplementary होता है इनका सप्लिमेंटरी होगा 120 plus 60 कितना होगा 180 supplementary क्या होता है 180 है complimentary 90 degree होता है supplementary 180 हा तो यह 180 तो है तो अजर्शन ठीक है फिर उस ने बुला है दो एंकल जिनका sum 180 degree होता है उसको supplementary बूलते है बिलकुर जिनका sum 180 होता है वो supplementary होते है तो यह ठीक भी और इसके correct explanation भी है तो मतलब कुन सा option correct होगा यह option है वो हमारा correct होगा ठीक है next है एक triangle है ABC एक triangle है P के हुगा है अगर AB P के equal है AC PR के equal है तो और BAC के वो PR के equal है तो यह जो triangle है यह congruent होगे होगे न क्योंकि क्या तीन चीज़े होनी चाहिए angle sides में से गोई भी तीन चीज़े हमारा equal होनी चाहिए तो congruent होगे तीन चीज़े प्रूफ करनी होते है तो तीन चीज़े हमने प्रूफ कर दी बिल्कुल ठीक है पहला reason है बोध है triangle सा congruent by SSS congruent तोनों triangles congruent है SSS property से side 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 property से नहीं side side तो दो है तीसरत वा angle है तो side angle side property से congruent होगे ना कि side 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 से तो 7th का A option assertion तो ठीक है लेकिन reason गलात है ऐसा कौन से option में था C option में था तो C will be correct answer next assertion the height of the triangle 18 cm है area उसका 72 है base 8 दे रखा है आपको ठीक है so area 72 आएगा अगर height और base आपको दे रखिए देखो क्या formula होता है half यह देखो यह रहा half into base into height इसी के आगे लिख दू half into base into height देखो second तो ठीक है area of triangle half into base into height होता है और यह इसका reason base है क्योंकि half into base into height से ही area निकलता है ठीक है बस हम check कर रहे है कि सहीबी की है कि नहीं इसका मतलब बिलकुल ठीक है और reason भी है क्योंकि जो triangle का formula है वह यह उता half into base into height तो दोनों correct है और एक दूसरे की सही explanation भी है तो 8 cancer भी क्या आजाएगा A option correct होगा ठीक है हो गया next move करते है question number 9th और 10th पे देखो 9th question है sides है जो एक triangle की वह ratio में है 25, 14, 12 में perimeter 510 meter है तो greatest side क्या होगा then the greatest side is 250 cm तो greatest side 250 cm होगा बताएगे तो देखो यहां से 25, 14, 12 मैं इनको ऐसे लिख सकती हूं question number 9th है ठीक है ना एक minute लिखेंगे यहां पे answer 9 क्या ratio दे रखा था 25, 14, 12 तो 25x 14x और 12x किसके equal था 510 के equal था इनको आड करेंगे कितना हैगा 51x जो किसके equal होगा 1510 के equal होगा तो x क्या होगा 1510 by 51 10 होगा greatest side सबसे बड़ी side कौन सी है 25 है तो 25x कर लो 25 x क्या है 10 है कितना हो जाएगा 250 cm पस यह आपका answer होगा है question number 9 का greatest side पूझे दी क्या है 250 cm है ठीक है इसको हटा दू चलिए तो बस हम यहापे अपना जो option है देखते हैं 250 है ठीक है तो first तो आपका ठीक है बिलकुल क्योंकि 250 है दूसरा perimeter है वो क्या होता है प्लस B प्लस C होता है और भी C sides है बिलकुल यह होता है तो क्या assertion भी ठीक है reason भी ठीक है तो A option correct होगा ठीक है next है तो range है जो first six multiples of six is nine range nine आएगी पहले six multiples कि पहले six multiples कौन से six के six 12 18 24 30 36 range पूछे range क्या होती है highest minus lowest highest 36 है lowest 6 है 36 minus 6 क्या होता है 30 होता है assertion ही गलत है तो assertion गलत है तो कौन सा option था जिसमें assertion गलत है D option था range क्या होता है maximum value minus minimum value था true है यह तो ठीक है लेकिन first यह गलत है तो कौन सा option सही हो जाएगा जो D option है वो मारा answer होगा ठीक है तो यह 10 questions आपको given थे आज की work sheet में I hope आपको अच्छे से समझ में आ गए है कोई भी doubt है किसी भी question में तो comment चेक्षमिया मुझसे पूच सकते है और अगर आपको